हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का sheetal uttarakhandi vlog में। तो अभी ये मॉर्निंग का टाइम है, तो आज नाश्ते में मैंने बनाए कंकोड़े की सब्जी दोस्तों। तो ये अभी आप देख सकते हो, ये है पहाड़ी कंकोड़े। तो ये इस तरीके से होते हैं, ऐसे हरे हरे और छोटे छोटे दोस्तों, तो इसी तरीके से होते हैं। ये मैं अभी आपको काट के भी बता रही हूँ इनको कंकोड़ों को। तो ये अभी आप देख सकते हो, हाथ से भी वैसे तोड़े जाते हैं, लेकिन मैं चाकू से काट रही हूँ। तो इसी तरीके से हम सारे कंकोड़े जो है मैं काट दूँगी और किसी पे वाइट कलर के बीज और किसी पे ब्लैक कलर के बीज आते हैं दोस्तों। और इसी तरीके से होते हैं हमारे पहाड़ों में कंकोड़े दोस्तों। तो जो पहाड़ से या उत्तराखंड से यहाँ से मुझे देख रहे होंगे, तो ये अभी आप देख सकते हो, ये है पहाड़ की फेमस सब्जी दोस्तों। बहुत अच्छी सब्जी होती है इन कंकोड़ों की। तो ये मैं आपको बीज भी अभी दिखा रही हूँ और मैं अभी आपको बताती हूँ पूरे छिलके। तो ये मैंने पूरे अभी छिल लिए थे ये कंकोड़े। एक साइड मैंने बीज रखे हुए हैं और एक साइड ये मैंने सारे कंकोड़े जो है ये छिलके रखे हुए हैं दोस्तों। तो ये बीज भी वैसे जो ब्लैक कलर के बीज होते हैं ये भी किसी दवाई में काम आते हैं दोस्तों, घर में इसकी दवाई बनाई जाती है। तो ये साइड में मैंने बीज रखे हुए हैं और एक थाली में मैंने जो ये कंकोड़े हैं इनको रखा हुआ है। बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनके तैयार होती है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं मेरे किचन में और बनाते हैं इन कंकोड़ों की सब्जी दोस्तों। तो सरसों के तेल में मैं इसको बनाऊंगी। मैंने सरसों का तेल डाल दिया है कढ़ाई में। अब मैं इसमें प्याज डालूंगी दोस्तों और प्याज को मैं अच्छी तरीके से भूनूंगी। तो ये अभी आप देख सकते हो मेरा प्याज जो है अच्छी तरीके से भुन गया है और इसमें मैंने ऐड किए जो कंकोड़े, इसी के ऊपर से मैंने टमाटर भी काट दिए थे दोस्तों, क्योंकि टमाटर वैसे ही गल जाते हैं। सब्जी को पकते पकते टमाटर दोस्तों वैसे ही गल जाते हैं। तो ये अभी आप देख सकते हो, इससे सारी सब्जी मैंने रख डाल दी है कढ़ाई में। तो ये अभी मैं आपको बता रही हूँ, मैं थोड़ा सा इसमें मिक्स मसाला और थोड़ा सा मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी और कुछ भी ऐड नहीं करूँगी मैं इन स, इस सब्जी में। नमक भी मैंने थोड़ा ही ऐड किया क्योंकि बाद में ये सब्जी बहुत कम हो जाती है दोस्तों, बहुत ज़्यादा दिखती है लेकिन बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और इसी महीने होते हैं दोस्तों, ये एक महीना ही ये कंकोड़ा होता है पहाड़ में। तो ये अभी आप देख सकते हो इसी तरीके से होता है हमारे पहाड़ों में। एक एक से बढ़ के एक सब्जी होती है हमारे पहाड़ों में, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी तरीके तरीके से बनाई जाती है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती हैं ये सब्जियां दोस्तों। बिल्कुल भी पानी नहीं डाला मैंने इसमें और ढक्कन लगा दिया है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं बना रही हूँ आज अंडा का पराठा। तो अंडे के पराठे के भी मैं आपको एक शॉर्ट सा एक छोटा सा क्लिप बता रही हूँ दोस्तों। वैसे अंडे के पराठों की मैं अलग सी वीडियो अपने चैनल पर डाल दूँगी दोस्तों, आप वहाँ जाके देख सकते हो। वैसे मैं आपको बता रही हूँ इस तरीके से बनता है ये अंडे का पराठा। एकदम आसान तरीका है दोस्तों अंडे का पराठा बनाने का। लेकिन अगर आपको अंडे के पराठे का फुल वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हो कि अंडे के पराठे का फुल वीडियो मैं आपको बता दूंगी दोस्तों। तो वैसे ये बहुत ही ज़्यादा इजी तरीका है, इस तरीके से आप भी देख के बना सकते हो। सिंपल तरीका है दोस्तों, जैसे आलू के गोभी के इसी तरीके से बनाया जाता है। बस अंडे के पराठे में थोड़ा सा सेप को थोड़ा सा त्रिकोण टाइप का बनाना पड़ता है और इसी तरीके से हम रख डाल देंगे इसमें जो ये अंडा मैंने रखा हुआ है इसको मैं डाल दूँगी। तो ये मैं एक छोटा सा क्लिप दोस्तों ऐड कर रही हूँ क्योंकि बच्चा बच्चों ने बोला कि अंडे का पराठा इनको खाना है तो इसलिए मैंने बना दिया था। और छोटा सा वीडियो थोड़ा सा छोटा सा क्लिप डाल रही हूँ दोस्तों मैं इसको, और ज़्यादा भी नहीं बनाए थे मैंने, दो बनाए थे दोनों बच्चों के लिए। तो अभी देखते हैं दोस्तों ये मैं रोटियाँ भी बना रही हूँ साथ में, और देखते हैं अभी मेरी सब्ज़ी। तो दोस्तों ये है मेरी कंकोड़े की सब्ज़ी दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होती है दोस्तों ये सब्ज़ी। अगर आपने खाई होगी तो आपको पता होगा दोस्तों। वैसे टमाटर प्याज की कोई इतनी ज़रूरत नहीं होती है हमारी पहाड़ी सब्जियों में, लेकिन फिर भी मैं डाल देती हूँ। और टमाटर को ये अभी आप देख सकते हो, उस टाइम पे लग रहा होगा कि नहीं गलेंगे, लेकिन बाद में गल जाते हैं दोस्तों। मैं ज़्यादातर सब्जियों में इसी तरीके से टमाटर ऊपर से काट के डालती हूँ, आपने देखा ही होगा। तो दोस्तों ये है मेरा आज का पहाड़ी नाश्ता दोस्तों। तो नाश्ते में बनाई मैंने आज कंकोड़े की सब्ज़ी दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके ये सब्ज़ी तैयार हुई थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो दोस्तों प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और मैं आपसे मिलती रहूँगी और लाती रहूँगी ऐसी पहाड़ी सब्जियाँ। और दोस्तों प्लीज़ दोस्तों पूरी वीडियो देखा कीजिए, क्योंकि पूरी वीडियो देखोगे तभी आपको पता लगेगा किस तरीके से कौन सी सब्ज़ी हमारे पहाड़ों में कैसे बनाई जाती है। मैं आपको इसी तरीके से बताती रहती हूँ कि हमारी पहाड़ पहाड़ के इधर कौन कौन सी सब्ज़ी किस तरीके से बनाई जाती है दोस्तों। तो मिलूँगी आपसे एक न्यू ब्लॉग में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, और धन्यवाद मुझे यहाँ तक देखने के लिए।